नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट अगर आप बिगनर्स हैं और कुकिंग सीख रहे हैं तो डेफिनिटली आपको आटा गूनना भी सीखना होगा या फिर आप डेली रूटीन में ये तमाम काम करते हैं लेकिन आटा गूनने के लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम कंजियूम करते हैं तो यूज दिस सिम्पल है रिफाइन आटा या चक्की का आटा कोई साभी आटा लें पर रात में आटा डालने के बाद पानी लें और आटे में शामिल करें गर्मियों में आप टैप वाटर का इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अगर विंटर्स हैं तो आप थोड़ा नीम गरम पानी का इस्तमाल करेंगे आटे और पानी को मिक्स करते रहें मेक शोर कि ये मिक्सटर थोड़ा सॉफ्ट रहें आटे और पानी का एक सॉफ्ट मिक्सटर बनाने के बाद बरतन को किसी भी शीट या धकन से कवर कर दें अगर आप रिफाइन आटा इस्तमाल कर रहे हैं तो आप साथ मिनट के लिए बरतन को कवर रहने दें और अगर आप लाल आटा यानी चक्की का आटा इस्तमाल कर रहे हैं तो बरतन को 10 मिनट के लिए धका रहने दें इसके बार धकन को हटाएं और सिर्फ एक मिनट के लिए आटे को गून लें इस सिंपल से हैक को इस्तमाल करके आटा गूनने के लिए आपको नहीं बहुत ज़्यादा एफट लगानी पड़ेगी और नहीं आपका बहुत ज़्यादा टाइम इस्तमाल होगा सो यूज इस सिंपल एंड जबर्दस्थ हैक तिल नेक्स टाइम अलाह निगेवान ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए